मुखिया थे आज बर्तमान में दूसरा कोई मुखिया लोग जो धरना पर बैठे थे उनकी जो मांगे थी वो सही है या गलत है इनने देख आज के समय में जो भी मुखिया लोगों का कारजकरम है उसमें पूरी तरह से सरकार ने कटवती कर लिया है और जो मुखिया अपना मा कर रहे हैं वह जायश कर रहे हैं उनके साथ में हम लोग हैं कि मुखिया का अधिकार अधिन नहीं है तो वहां की जनता क्या करती है कि मुखिया जी मेरा एक काम कर और मुखिया का अधिकार अधिकार से वह बंचित है तो क्या करें कौन कौन सा अधिकार अभी छिन ली गई ह मुखिया का अधिकार है इंद्रावास जोजना अधिकार है उसके बाद रासनकाड जोजना है उसके बाद में हर विकास का जोजना है और उद्धकर दिया गया है अब यह बताईए मुखिया अभी आप लोग हरताल पर देती थी आज की समय में एक भी पैसा नहीं दे रही है अब यह बताईए मुखिया जी अभी आप लोग हरताल पर चरहें किस वज़ा से आप लोग हरताल पर हैं सबसे पहले मैं आपको चैनल को धन्य बाद देता हूं हम लोग इसलिए हरताल पर हैं यह दर उपर देखिए सरकार कर रहे हैं आप लोग ग्राम साथा कीजिए हम सबसे हम लोग सारे ववास्ता कर आरे हैं जानता अपने समस्य ग्राम साथा में रख रही है जानता करें ते रोट बनना चाहें पहला है किन सरकार जानता को काम को नहीं कर रहा है घया लेजिए ग्राम साफमने सब्सक्राइए गरुलिक है कि आकार defense still hour की जानता जनता क्या सरकार को आई योजन सब्सक्राइए जरा रहा है इसलिए किप जनता मुख्या का सारा हिसा पांच बरिस के बाद हम जनता में कैसे दिखाएंगे एक रासम बनवाने के हम लोग का पावर नहीं हम लोग कैसे करेंगे अभी तो पैसा हम लोग नहीं फंद्रावां भी ताया दो तीन महीना वस्ट जा रहा है आज जब सरकार के जो नज हम लेकिन मुख्या दरो एक भी कोलती नहींगा ये गिल्लेट हो जाएगा उस पर सोकार्डिकाल जाएगा